नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका चैप्टर चैट में। आज हम लेकर आये हैं। जोसेफ मर्फी द्वारा लिखी बुक The Miracles of Your Mind। मानव मस्तिश्क अब तक का बनाया गया सबसे कॉंपलेक्स मशीन है। इस बुक समरी में हम मस्तिश्क के सबसे शक्तिशाली भाग अवचेतन मन के बारे में जानेंगे। पूण जीवन जीने के लिए आपको दोनों प्रकार के मस्तिश्क का उप्योग करने की आवश्यक्ता होती है। आपको एक साथ बुद्धिमान और रचनात्मक होने की आवश्यक्ता है। इस बुक समरी में आपको सिखाया जाएगा कि आप अपने अवचेतन मन का उपयोग करके अधिक धन और सफलता कैसे प्राप्त कर सकते हैं। आप सकारात्मक आत्म बातचीत के माध्यम से अपनी बीमारियों, भय और पारिवारिक समस्याओं से बाहर निकलना भी सीखेंगे। यदि आप एक ऐसी तकनीक सीखना चाहते हैं जो आपको अधिक मजबूत, स्मार्ट और स्वस्थ बना सके तो आपने बिलकुल सही पुस्तक चुनी हैं। आए जानते हैं मस्तिश्क कैसे काम करता है। अवचेतन मन में हमारी विश्वास प्रणाली बनती है। अपने अवचेतन या व्यक्ति प्रक मन की मदद से आप बिना किसी व्यक्ति से बात किये, उसके मन की बात समझ सकते हैं। आप अपने चेतन मन को अपने शरीर के नेता के रूप में ले सकते हैं। ये शरीर के कई लोगों ने किया है, जैसे Thomas Edison, Henry Ford और Albert Einstein, तो आराम करें और अपने अवचेतन मन को अपने शरीर का पूरा नियंत्रन करने दें, और इससे आपको अपनी समस्याओं को ठीक करने के लिए नए रचनात्मक समाधान मिलेंगे. ये देखने के लिए कि अवचेतन मन कैसे काम करता है, आईए Albert Hobart का उदाहरण देखें. Albert ने बताया था कि उन्हें ज्यादा तर शांदार विचार तब आते हैं, जब वे बगीचे में काम करते हैं, या टहलने के लिए निकल जाते हैं. जब भी वे आराम कर रहे होते थे, तब उनके दिमाग में कमाल के विचार आते थे. जब Albert आराम करते थे, तब उनका अवचेतन मन उन्हें नियंत्रित करता था. अवचेतन मन कैसे काम करता है, इसका एक और उदाहरण है, एक मा का अपने बीमार बच्चे की देखभाल करना. सोने से पहले, मा खुद से कहती है, कि अगर उसका बच्चा रोया, तो वह उठ जाएगी. अब कल्पना कीजिए, कि उसके शहर में तूफान आया है. आधी के तेज शोर की आवाज से भी उस औरत की नींद नहीं खुलती है, लेकिन जैसे ही उसके बच्चे ने रोना शुरू किया, तो वह तुरंत जाग गई. ऐसा कैसे हुआ? क्योंकि उस मा ने अपने अवचेतन मन को आदेश दिया था, कि अगर उसका बच्चा रोये, तो उसे त तुरंत जगा देना है. ये उन अंगिनत चमतकारों में से एक है, जो अवचेतन मन कर सकता है. आपका अवचेतन मन आपकी महाशक्ती है. अपने अवचेतन मन का अधिकतम उपयोग करना सीखने से आप महान परिणाम प्राप्त कर सकते हैं. हो सकता है कि आप कोई ऐसी चीज इसका आविश्कार कर दें, जिसकी वजह से आपका नाम भी इतिहास में हमेशा के लिए अमर हो जाए। प्रार्थना करने से भी आपके विश्वास में मजबूती आती है। फिर उसने ठीक होने के लिए प्रार्थना चिकित्सा का सहारा लिया और 6 महिने बाद उसका हकलाना पूरी तरह से बंध हो गया। डॉक्टरों का कहना है कि प्रार्थना चिकित्सा न तो कोई धोखा है और नहीं अंधविश्वास। प्रार्थना चिकित्सा एक वैज्ञानिक प्रक्रिया है जो हमारे अवजेतन मन को नियंतरित करती है। ये डॉक्टर मानते हैं कि बीमारी को ठीक करने के लिए आपको अपने अवजेतन मन में मौझूद कारणों को ठीक करने की आवश्यकता है। यदि आप अपने शरीर के लक्षणों, सिम्टर्म्स को ठीक करने में लगे रहेंगे तो ये केवल समय की बरबादी होगी। डौ, पारकर के अनुसार, प्रार्थना चिकित्सा आपके शरीर को ठीक करने के लिए आपके अवचेतन मन को ठीक करती है। प्रेयर थेरेपी में रोगी को मानसिक व्यायाम, मेंटल एकसाइज दिये जाते हैं। प्रत्येक व्यक्ति को एक लिफाफा दिया जाता है, जिसमें उस बीमारी के बारे में लिखा होता है, जिसे ठीक करने की आवश्यक्ता होती है। फिर उन्हें हर रात सोने से पहले प्रार्थना करने के लिए कहा जाता है ताकि उनकी बीमारी पूरी तरह से खत्म हो जाए। हफ्तों तक हर रात प्रार्थना करने के बाद रोगी एक साथ बैठते हैं और अपनी भावनाओं के बारे में बताते हैं। प्रार्थना को इस तरह इस्तिमाल करने से अवचेतन मन की शक्ती मजबूत होती है और शरीर ठीक होने लगता है। अपने अवचेतन मन को समझाने के लिए उसे सरलादेश दें। अपनी बीमारी के लक्षनों पर ध्यान देना बंद करें और इसके बजाए खुद से कहें कि जल्द ही सब कुछ ठीक हो जाएगा और ऐसा ही होगा। अवचेतन मन और शराब की लत्थ। कुछ लोग शराब की लत्थ में फंस जाते हैं। वे खुद को शराब पीने से रोक नहीं पाते हैं और जब भी वे इसकी कोशिश करते हैं तो ज्यादातर हार जाते हैं। शराबियों का शराब न छोड़ पाने का सबसे बड़ा कारण है उनका खुद का विश्वास तंत्र, बिलीफ सिस्टम। वे ऐसा मानते हैं कि एक बार ड्रिंक उनके सामने आ गई तो खुद को नियंत्रित कर पाना उनके बस में नहीं है। इस तरह वे लगातार अपने अवचेतन मन को संदेश भेजते रहते हैं कि वे शराब पीना नहीं छोड़ सकते। शराबियों के मन में ज्यादा तर ऐसी ही मानसिक छवी, मेंटल इमेज भी होती है। वे कलपना करते हैं कि उनके सामने शराब से भरा गिलास पड़ा है। फिर वे खुद को उसे पीते हुए देखते हैं। वे इस बात की भी कलपना करते हैं कि शराब पीकर उन्हें कितनी संतुष्टी मिल रही है। एक शराबी शराब छोड़ने की जितनी कोशिश करता है इस आदत से छुटकारा पाना उसके लिए उतना ही मुश्किल होता जाता है। ऐसा बार-बार करने से शराबी अपने अवचेतन मन को नकारात्मक संदेज भेजता है। वह अपने अवचेतन मन को कहता रहता है कि वह शराब पीने का आदी हो चुका है, जिस कारण उसका शराब छोड़ पाना नामुम्किन हो गया है। एक व्यक्ती ने अपनी कहानी साजा करके बताया कि कैसे उसने अपने अवचेतन मन का उपयोग करके शराब पीने की आदत को छोड़ा था। और शाम को पांच मिनट के लिए इस बात को दोहराना शुरू किया। लगातार तीन हफ्तों तक एक ही बात दोहराने से उस व्यक्ती ने पाया कि वह अब शराब की गिरफ्त से मुक्त हो चुका था। उसने शराब पीना छोड़ दिया था और अब उसकी अपनी इच्छाओं पर नियंतरण भी मजबूत हो गया था। जब भी उस व्यक्ती को शराब पीने की तीवर इच्छा होती थी तो वह वही बात दोहराता था। अब उसकी शराब न पीने की इच्छा, शराब पीने की इच्छा से कहीं अधिक मजबूत हो गई थी। अगर आप खुद को शराब की लत में जकड़ा हुआ पाते हैं, तो ठीक होने का पहला कदम यह स्विकार करना है कि आपको समस्या है. फिर शराब के बारे में अपनी मानसिक छवी बदलने का प्रयास करें. यह सोचना बंद करें कि आप शराब के गुलाम हैं और सकारात्मक च सोचते हैं कि यदि उनका व्यवसाय विफल हो जाता है या उनकी नौकरी चली जाती है तो उन्हें अनेक मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा. यदि इन लोगों को अपने अवजेतन मन की शक्ती के बारे में पता होता तो वे ज्यादा सुरक्षित महसूस करते. एक अमी अमीर व्यक्ती ने अपने अवजेतन मन को इस तरह प्रशिक्षित कर लिया होता है कि वह अच्छे और बुरे विचारों में अंतर कर पाता है. इसलिए अमीर व्यक्ती आर्थिक रूप से सुरक्षित होता है क्योंकि वह अपने मन पर भरोसा करता है. उसे अपने अवजेत वे दो शब्द हैं पैसा और सफलता हर रोज इन दो शब्दों को पूरे आत्म विश्वास के साथ बार बार दोहराईए धीरे धीरे आपका अवचेतन मन उन अवसरों को आकरशित करने लगेगा जिनसे आपको सफलता और पैसा दोनों मिलेंगे यदि आप इस तरीके को अपना चुके हैं लेकिन काम्याब नहीं हुए तो आपको और ज्यादा विश्वास करने की जरूरत है यदि आप चाहते हैं कि आपका अवचेतन मन आपके लिए पैसा लेकर आए तो आपको उन शब्दों पर विश्वास करना होगा जिन्हें आप द जरूरत है कि पैसा कमाने की चाहत होना गलत नहीं है और उसे पाने के लिए कड़ी मेहनत करनी पड़ती है आप पैसे से जितना ज्यादा प्यार करेंगे उतना ही ज्यादा आपका अवचेतन मन उसे आपको दिलाने में मदद करेगा आए इस सेल्समैन का उदाहरन देखते ह जिसका नाम सैम है सैम हर हफते 15 डॉलर कमाता है इसे लेकर उसने कभी शिकायत नहीं की फिर कुछ ऐसा हुआ कि सिर्फ एक महीने में सैम साल का 12,000 डॉलर कमाने लगा उसे प्रमोशन मिला था और वह सेल्समैनेजर बन गया था आपको क्या लगता है कि सैम ने ऐसा क्या किया होगा जिससे उसे एक महीने में ही प्रमोट कर दिया गया असल में सैम हर रोज सुबह शेविंग करते वकट खुद को आईने में देखते हुए एक बात कहता था कि वह अमीर और सफल है हफतों तक सैम ने पूरे आत्म विश्वास और विश्वास के साथ इसी बात को दोहराया कुछी हफतों में 80 सेल्समैन में सैम को प्रमोट करने के लिए चुना गया सैम के दोहराय हुए शब्दों ने उसके लिए काम इसलिए किया था क्योंकि दाढ़ी बनाते समय वह रिलैक्स होता था जिस वजह से उसका अवचेतन मन सुझाव लेने के लिए तयार होता था इसके अलावा सैम को खुद पर भरोसा था और उसे पूरा यकीन था कि वह जरूर एक अमीर और सफल व्यक्ति बनेगा इसलिए उसके दोहराए हुए शब्दों ने उसके अवचेतन मन को यकीन दिला दिया था कि ऐसा होगा जरूर और उसका अवचेतन मन उसके लिए अवसरों को आकरशित करने लगा यदि आप भी अपने व्यवसाय में सफल होकर अमीर बनना चाहते हैं तो आपको रिलाक्स करने के दोरान अपने अवचेतन मन को सुझाव देना होगा उससे कहें कि आप एक सक्सेस्फल बिजनिसमैन है और काम्याभी खुद आपके रास्ते में आने लगेगी विवाहित जीवन में अवचेतन मन का प्रभाव यह अध्याए विवाहित जीवन में अवचेतन मन की भूमिका पर प्रकाश डालता है सामान्य तह जब कोई व्यक्ती जीवन साथ ही ढूनता है तो उसके मन में डर होता है कि उसकी शादी सफल नहीं होगी इसके बजाए उसे उन अच्छे पहलूओं पर ध्यान देना चाहिए जो उसे विवाह से प्राप्थ होंगे और अपने अवचेतन मन को विश्वास दिलाना चाहिए कि वह एक खुशहाल विवाहित जीवन जी सकता है सोने से पहले स्वयम को शांत करें आराम से लेटें, अपनी मांस पेशियों को शिथिल होने दें और कुछ देर के लिए शांत रहें ये कहना शुरू करें कि आप एक अच्छे व्यक्ति हैं और आपको प्यार करने वाला दयालू, इमानदार और वफादार जीवन साथी अवश्य मिलेगा जब आप ये शब्द बोलें तो पूरे विश्वास के साथ बोलें इस बात पर पूरा भरोसा रखें कि आकर्शन के नियम की सहायता से आपका अवचेतनमन आपके लिए सही जीवन साथी ढूंड लाएगा लिली नाम की एक महिला ने उस व्यक्ति से शादी की जिससे उसे प्यार था शादी के बाद लिली को पता चला कि उसके पती को ड्रग्स की लत है वह जिम्मेदार व्यक्ति नहीं था वह काम भी नहीं करता था और नाहीं लिली को किसी तरह सपोर्ट कर रहा था लिली जौब करती थी, वो ही घर का पूरा खर्च उठाती थी, लेकिन तब भी उसका पती उसके साथ रुखा बरताव करता था अगर लिली ने अपने अवचेतन मन का इस्तिमाल किया होता, तो वो अपने लिए सही जीवन साथी चुन पाती और इस मुसीबत में नहीं पढ़ती खैर अभी भी देर नहीं हुई है, लिली अभी भी अपने हालात बदल सकती है, सिर्फ इसलिए कि लिली एक गलत शादी में भंस गई है, इसका मतलब यह नहीं है कि उसे उस नर्क को जहलते रहना चाहिए लिली को इस बात का एहसास हुआ कि अब पानी सर से उपर आ चुका है, इसलिए उसने अपना सामान बंधा और अपने पती को छोड़ कर चली गई एक और महिला ने अपनी कहानी बताई कि कैसे उसके पती ने शादी के 30 साल बाद शराब पीना शुरू कर दिया था उनके पती ने खुद को अपने परिवार और जिम्मेदारियों से दूर करना शुरू कर दिया था उसे छोड़ कर जाने और अपने पती के साथ हर वकत लड़ाई जगड़ा करने के बजाए उस महिला ने अपने घर में शांती बनाए रखने का फैसला किया उसने अपने पती की तरफ ध्यान देना बंद कर दिया उन्होंने सोचा कि अगर वो शांती बनाए रखने पर फोकस करेगी तो उनका अवचेतन मन उसे अचीव करने में उनकी मदद करेगा और बिलकुल ऐसा ही हुआ कुछ ही हफतों में उनके पती को जैसे होश आ गया था और वो पूरी तरह बदल गए थे उस महिला ने अपने अवचेतन मन का इस्तिमाल करके अपनी शादी और परिवार को तूटने से बचा लिया था अवचेतन मन और मार्क दर्शन क्या आपने ध्यान दिया है कि ज्यादतर समस्याओं का समाधान तब सूझता है जब या तो आप सुबह सो कर उठते हैं या शावर ले रहे होते हैं या शेव कर रहे होते हैं ऐसा इसलिए होता है क्योंकि उस वकत आप शान्त होते हैं जब भी आप शान्त होते हैं, तब आपके सचेत मन की जगे आपका अवचेतन मन काम कर रहा होता है। अगर आप अपने अवचेतन मन को इस तरह ट्रेन करना चाहते हैं, कि वो मुश्किल वकत में आपकी मदद करे, तो आपको उसे एक बैंक की तरह सोचना होगा। आप इस बैंक में अपने सकारात्मक विचारों जैसे की शान्ती, भरोसा, दया और ताकत जमा, यानि डिपाॉजिट कर सकते हैं, या फिर आप अपने नकारात्मक विचारों जैसे की असफलता, दुहक और गरीबी जमा कर सकते हैं। एक बैंक की तरह ही आपका अवचेतन मन भी आपके डिपॉजिट को बढ़ा देगा। आपके विचार आपके अवचेतन मन में गहराई से प्रवेश करते हैं और जरूरत पढ़ने पर आपका मार्ग दर्शन करते हैं। जब आप किसी मुश्किल में हो तो शान्त रहें और समाधान खोजने पर ध्यान केंद्रित करें। अपने अवचेतन मन से मदद मांगें और वह निश्चित रूप से आपको जवाब देगा। एक बार इस पुस्तक के लेखक जोसेफ मर्फी की अंगूठी खो गई थी। को बार बार रॉबर्ट से पूछो कहते हुए पाया। ये जोसेफ को अजीब लगा लेकिन फिर भी उन्होंने रॉबर्ट से पूछा। रॉबर्ट ने जवाब दिया कि उसे अंगूठी घर के बाहर फुटपात पर पड़ी हुई मिली थी। उसने कहा कि उसे वह अंगूठी बहुत पुरानी और मामूली लगी। इसलिए उसने जोसेफ को नहीं बताया। फिर रॉबर्ट ने अपनी दराज से अंगूठी निकाली और उसे जोसेफ को दे दी। जोसेफ की तरह यदि आप भी अपने अवचेतन मन से प्रशन पूछेंगे तो आपको निश्चित रूप से उत्तर मिलेगा। यदि आपका अवचेतन मन आपको तुरंत उत्तर नही चाहे आप किसी भी चीज से डरते हों, ये जान लें कि उसका कोई न कोई समाधान जरूर है। यदि आप अपने अवचेतन मन को मजबूत रहने के लिए कहेंगे, तो आप मजबूत बन जाएंगे। अपने डर से भागने के बजाए उसका सामना करें। अपने अवचेतन म बंद करें, खुद को वह चीज करते हुए कलपना करें, जिससे आपको डर लगता है। उसी काम को बार-बार करते हुए दस मिनट तक कलपना करते रहें। इस अभ्यास को दिन में तीन बार करें और परिणाम देखकर आश्चर्य चकित हो जाएं। एक युवा लड़की ग गाना बे सुरा हो जाता था। उस लड़की को विश्वास था कि अगर वह लोगों के बीच गाएंगी तो निश्चित रूप से हार जाएगी। क्योंकि वह ऐसा सोचती थी, इसलिए उसके अवचेतन मन ने इसे सच बना दिया था। क्योंकि वह अपने अवचेतन मन को यह संकेत भेज रही थी कि वह असफल हो जाएगी, इसलिए वह सफल नहीं हो पा रही थी। उसने अपने डर को दूर करने के लिए इस तकनीक का उपयोग किया। वह दिन में तीन बार एक शांत जगह पर बैठने लगी। उसने अपनी आँखें बंद करके अपने शरीर को आर कि उसकी आवाज बहुत सुरीली है और वह मंच परशांत होकर अच्छा प्रदर्शन कर रही है। इस दिन चर्या का लगातार एक हफते तक पालन करने के बाद उस लड़की में जबरदस्त आत्म विश्वास आया। एक बार फिर वह ऑंडिशन के लिए गई और इस बार करती मिलेगी। तो दोस्तों अब हम आ गए हैं इस बुक के कंक्लूजन पर सबकॉंशियस माइंड मस्टिश्क का वह हिस्सा है जो हमारी जागरूकता से परेकाम करता है। ये सूचनाओं को स्वच्चालित रूप से याद रखने और उन्हें जोडने के लिए जिम्मेदा है। ये किसी भी समस्या का स्मार्ट समाधान खोजने में भी मदद करता है। इस सारांश में आपने कॉंशियस और सबकॉंशियस माइंड के बीच अंतर समझा। इसे अब्जेक्टिव माइंड भी कहा जाता है। ये हमारी पांच इंद्रियों की सहायता से बाहरी वाताव पांच इस सारांश में भी माइंड बीचित करने में मदद करता है। अमीर बनने के लिए आपको अमीरों की तरह सोचने की जरूरत है। आपने अपने मस्तिश्क को सकारात्मक संदेश भेजने के लिए सुझाव देने की विधी सीखी। शराब की लट छुडाने के लिए आप खुद से कह सकते हैं मैं शराब पीने की लट से मुक्त हो गया हूँ। आपने सीखा कि बीमारी मस्तिश्क से शुरू होती है। स्वस्थ रहने के लिए आपको अपने सबकॉंश माइंड को यह बताने की जरूरत है कि आप बिल्कुल ठीक हैं। हमने जाना कि एक खोश समाधान का भंडार होता है। जब भी आप किसी मुश्किल में हो तो आप मद के लिए अपने सबकॉंश माइंड पर निर्भर कर सकते हैं। अब जब आप जान चुके हैं कि सबकॉंश माइंड कितना शक्तिशाली होता है तो आपको अधिक स्वस्थ सफल और खुशाल जीने से कोई नहीं रोक सकता। यब उस तक आपको अपने सबकॉंश माइंड की शक्ति को समझने और उपियोग करने में मदद करेगी।